वैश्न वजन तो तेने रे कहीए जे पीड़ पराई जाने रे वैश्न वजन तो तेने रे कहीए जे पीड़ पराई जाने रे बापु ए पोताना पुत्रों नी नानी मोटी मांदगी वक्ते जाते माउचत करी पुत्र सिवानों एक प्रसंग आपड़े चानी है दक्षिन आफरिका थी बापु देश माँ पाचा फर्या ते वक्ते ते ओ मुंबई माँ थोड़ो वक्त रहा हाता मुंबई माँ घर लिधाने बहु दिवस नोता थाया एटला माज बापु नो बीजो दिक्रों मनिलाल सकत बीमारी माँ पटकाई पड़े तेने काल ज्वर थायो हतो ते वेडाये तेनी उम्मर दस वर्षनी हती केमे करीने ताव उत्रे नही मुंजारो थवा लागयो औने राते सन्नी पातना चिन्न पण देखाया बापु ये दाक्तर नी सलाली थी दाक्तरे कईू तेने सारू दवा थोडुच काम करशे तेने इंडा औने मर्की नो सेर्वो आप्पन ही जरूर छे बापु ये बला पार्सी दाक्तर ने कईू दाक्तर साहे अमे तो बड़ा अन्ना हारी छिये मारो विचार मारा दिकराने ए बे माती एकके वस्तु आप्पनो न थी बी जू कही न बताओ दाक्तर बोल्या तमारा दिकरानो जान जोखम माँ छे दू धने पाणी मेडवी ने अपाए पन तेथी तेनू पूरू पोशन नहीं थाई शके तमे जानो छो तेम हूँ तो घणा हिंदू कुटुम्बो मा जाऊं छो पन डवाने सारू तो अमे गम्मेते वस्तु आपिये ते तेवो ले छे मने तो लागे छे के तमे तमारा दिकरा उपर आवी सकती न करो तो सारू बापुए कहूँ दाक्तर तमे कहो छो एतो साचुच छे तमारी एमज कहे वूँ घटे पर मारी जवाबदारी बहु मूटी छे दिकरो मोटो थयो होत तो तो हुँ जरूर एनी मर्जी जानवा प्रहत्न करत ने ते इच्छत तेम करवा देत अही तो मारेज आ बालकने सारू विचार करवानो रहो मने तो लागे छे के मनुष्यना धर्मनी कसोटी आवा समयेज थाई छे खरो खोटो पण में एवो धर्म मान्यों छे के मनुष्ये मानसादिक कसुज न खावू जोईये जिवनना साधनोनी पण हद होई जिववाने खातर पण अमुक वस्तुओ आपने न करिये मारा धर्मनी मरियादा मने मारे सारू ने माराने सारू आवे वक्ते पण मास इत्या दिनों उप्योग करता रोके छे एले मारे तमे धारोचो ते जोखम वेठे छुटको छे दक्तर साहेब तमारी पासे थी एक वस्तु मागी लोँच तमारा उप्चारो तो हुँ नहीं करू पन मने आ बालकनी छाती नाड वगेरे तपासता नहीं आवडे मने पोताने पाणी ना उप्चारो नी थोड़ी गम छे ते उप्चारो करवा हुँ धारू छू पन जो तमे अवार नवार मनिलाल नी तबियत जोवा आउतारेशो ने तेना शरीर मा थता फेरफारो नी मने खबरापशो तो उतमारो आभार मानिश। बला दाक्तर बापुनी मुश्केली समझया ने तेमनी मागणी मुझब मनिलाल ने जोवा आववा तेमने कबूल करियो। बापु ये पची पोताना उपचारो शरू करिया। दरदमा उपवासने मोटु स्थान छे ए पन बापु जानता हाता। एटले हमने मनिलाल ने त्रण दिवस केवल नारेंगी ना रसनी साथे पाणी मिलवी ने ते उपर राख्यो। कटिस नान आपवनो शरू करियो। त्रण मिनिट ती वधारे वकत तेने टब मा राखता नहीं। परन्तु ताव हटे ने राते कई कई बके ताव एकसो ने चार डिग्री सुदी जाए। बापु गभराया जो बालक ने खोई बेसिश तो जगत मने शू केसे। बिजा धागत ने का न बुलावाई। वईद ने केम न बुलावा। ओतानी ग्नान, हील, अक्कल, डोलवानों मा बापने शू अधिकार। आवावा विचारो बापु ने आवल आगया। बड़ी बापु ने बिजा पन विचारो आगया। जीव, तु तारे सारू करे, ते दिकराने सारू करे, तो परमेश्वर संतोष मान से। ताने पाणी ना उपचार प्रशद्धा छे, दवा उपर न थी। दाक्तर जीवन दान नहीं आपे, तेना है अखत राज छे। जीवन दोरी तो एक इश्वन आजात मा छे। इश्वन नाम लईने तेना उपर शद्धा राकी, तो तारो मार्ग न छोड। आम बापुना मनमा धाला वेली चालती हती। रात पड़ी। बापु ये मनिलालने बिना नीचो वेला चोफालमा विल्डपेटवानोत निश्चय कर्यो। तेमने चोफाल लिदो, ठंडा पानीमा जबड़यो, नीचो व्यो। तेमा पग्ती डोग सुधी मनिलालने लपटेव। उपर बेध हबडी ओडारी। माथा उपर भिनो टुवाल मूक्यो। ताव लोढी जवो तपिरयो अतो। पसीनो आउतोजनो अतो। बेक कल्लाग पची तो मनिलालने खुब परसेवो छूटेव। कपाले थी परसेवना रेला चालिया। बापु ये चादर छोडी, शरीर लूचियों, मनिलाल पची गसकसाथ उँगी गयो। सवारे मनिलालने ताव हळवो थयो। दूधने पाणी तथा फळ उपर तेने 40 दिवस राख्वा मा आवे। बापु हवे निर्भई बन्या हाता। ताव हटीलो हतो पन काबु मावे हतो। आम बापुनी माउजत औने प्रभुनी कृपा थी मनिलाल भयंकर बीमारी माथी उग्री गयो। बापु खेता ते रामनी बक्षिस छे के पाणी ना उपचार नी अलपाहार नी ने माउजत नी तेनु निराकन कोन करी शके। सव पत पतानी श्रद्धा प्रमाने भले करे। मारी तो इश्वर एलाज राकी। एकले में जानीू अने आज पन एमज मानूज। तेनेरे कहीए जे पीड़ पराई जाने रे। वैश्ण वजन तो तेनेरे कहीए जे पीड़ पराई जाने रे। झाल